जमीनी विवाद के चलते दो पक्षों में मार्पिट और फाइरिंग हो गई इस दोरान आठ लोग घायल हो गई यह मामला उत्रपरदेश के मैनपूरी के भोगाउं थाना शेतर के ग्राम शिवालपूर का है सबी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया गया घटना की सुचना मिलते ही मोके पर एसपी मैनपूरी और एसपी मैनपूरी सहित भारी संख्या में पोलिस पहुची वही गाउं में शान्ती व्यवस्था को लेकर पूलिस तैनात करती गई है आपको बता दे कि भोगाउं थाना शेतर के ग्राम शिवालपूर में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्ष आमने सामने हो गए देखते ही देखते मामला इतना पढ़ गया कि दोनों पक्षों में मारपीट के बाद पत्थराव भी शुरू हो गया जिसके बाद अराजत तत्वों ने फाइरिंग भी की दोनों पक्षों में जम कर खुनी संगर्श हुआ इस मारपीट और फाइरिंग में आट लोग घायल भी हुए हैं मारपीट और फाइरिंग की सुचना मिलते ही मोके पर एस पी और एस पी मैनपूरी भारी संख्या में पूलिस बल्ले कर पहुची जिसके बाद एस पी ने पूरे मामले की गंभीरता से जाच की और बड़ी कारेवाही करने की बात कही हालाकि सभी घायलों को अस्पताल में इलाज के लिए भीजा गया है मैंपूरी से समाधाता गौरफ पांडे की रिपॉर्ट इस यूपालपूर गाउं है ठाना बो गाउं मैंपूरी का इसमें एक जमीन के छोटे टुकड़े थे लेकरने के दो पड़ोषू में मारपीट होई है इसमें दोनों पक्सों को मिला करके फुलाट रोग घायल है। खाईलों को पुलिस के दोरा ले जा गया है उनका उप्चार कराया जा रहा है तरी ली जा रही है तरी के अधार पर कार्वाइफ की जाएगी मौके पे शानती बेरुस्ता कायम है और कीवार्टी और पुलिस को यहां तैनार कर दिया गया है बताइए सब एक बार और जगड़ा परसों हुआ तो इनने उनको मारा पीटा जी इनके असले इनने पहले भी लेकर रख लिए घर पर अच्छा जी आज जगड़ा हुआ जिब लोग वैगन गार देंगे ये लोग असला लेकर कि दम हाई हो गए जी लोगों पे और लोगों क बोली लगी हुए है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घर्नेवादी झाल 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 झाल